सर प्लीज़ गाइड मी कि मुझे राइडर वेट कार्ड्स के लिए सेपरेट क्लासेस में एनरोल करना चाहिए other than Osho Zen classes, या मैं सेल्फ स्टडी से ही उन्हें समझ पाऊँगी। थोड़ा सा यहाँ पे बात को समझने की है कि जो लोग जो हैं ओशो ज़ेन को या फिर राइडर वेट को जो है सीख रहे हैं, मेरा एम्फेसिस ये रहता है कि उनका जो अप्रोच है वो क्या है। कि अगर आप जो है टैरो जो है सिंपली उसको एक मोनेटाइजेशन का टूल की तरह अगर आप यूज़ करना चाहते हो, कि अगर आप जो है इनकम के सोर्स की तरह अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो, तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि फिर आप कहीं से भी सीखें, कुछ भी करें, चाहे पर्सनल क्लासेस लें, चाहे जो है सेल्फ लर्न करें, it will not really matter much, क्योंकि आपने जो है इसको सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन के लिए नहीं यूज़ कर रहे। ये विद्या ऐसी है कि अगर इसको जो है आपने अपनी सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन के लिए अगर आप नहीं यूज़ कर रहे, तो this will just be a waste of time. बात पैसे की है तो ऑफकोर्स आप पैसे तो कमा ही लेंगे किसी ना किसी ढंग से, चाहे वो सेल्फ लर्न से करें, चाहे वो जो है किसी क्लासेस करके करें, कोई मैटर नहीं करेगा। The first and the foremost is कि आपका इंटेंशन क्या है। जब आप इसमें प्रवेश कर रहे हैं तो आपका इंटेंशन होना चाहिए सेल्फ ट्रांसफॉर्मेशन, और फिर सेकंड होना चाहिए कि then now you can help the other, कि दूसरे को आप कैसे हेल्प कर सकते हैं। मैं ये भी समझता हूँ कि पैसा जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइनेंशियली साउंड होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ अगर पैसा ही मोटिव है तो then I will suggest something else कि आप कुछ और ट्राई करें। टैरो में जा रहे हैं तो टैरो के साथ साथ जो है इम्पॉर्टेंट ये है कि आपकी क्लैरिटी जो है इस बात की हो कि मेरी खुद की ग्रोथ जैसे जैसे होगी तो फिर मैं उस ग्रोथ को जो है, उस ग्रोथ से जो है जो विजडम जो मेरे अंदर आई है, जो क्लैरिटी मेरे अंदर आई है, जो इंटेलिजेंस का जन्म मेरे अंदर हुआ है, उसको मैं शेयर करूँगा। तो जिससे भी आप क्लासेस लें या जिससे, चाहे वो सेल्फ हो चाहे वो दूसरे से हो, सबसे पहली बात यही क्लैरिटी आ जानी चाहिए कि आपका इंटेंशन क्या है। आप इससे जो है अपना जो है इसको सिर्फ फाइनेंशियल पर्पसेस के लिए यूज़ करना चाहते हैं या फिर जो है इसको जो है एक, एक अपनी जो है SpiritualJourney के लिए जो है इस्तेमाल करना चाहते हैं। एक बार जो है स्पिरिचुअली जो है आपने इसको यूज़ करना शुरू कर दिया एक इस चीज़ को समझना थोड़ा ज़रूरी है, जब आप अपनी SpiritualGrowth के ऊपर काम करना शुरू करते हैं तो एक ढंग से जो है एक आपको जो है अपने आप को जो है एग्जिस्टेंस के ऊपर छोड़ना पड़ता है, थोड़ा ट्रस्ट करना पड़ता है चीज़ों को कि मुझ कि मुझे जो है संभाल लिया जाएगा, कि मेरी जो है टेक केयर हो जाएगी। एक स्पिरिचुअल प्रोसेस कुछ ऐसा है कि जिसके अंदर आप अपने आप को जो है अलाउ करते हैं एक अननोन सोर्स में जाने के लिए, जो कि एक ऐसा है कि जहाँ पे आप अपने माइंड को जो है इतने ज़्यादा जो है एक्टिवेट नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपने हार्ट को ज़्यादा एक्टिवेट कर रहे हैं। और जब आप अपने हार्ट को एक्टिवेट करते हैं तो वहाँ पे ना माइंड को जो है थोड़ा सा, जो माइंड क्या है, माइंड यानी कि वो संसार हो गया कि जहाँ पे जो है आप अपने सर्वाइवल के बारे में सोच रहे हैं, जहाँ पे जो है आप अपनी लाइफ को जो है सेट करने की सोच रहे हैं। कुछ बुरा थॉट नहीं है, लेकिन अगर हम tarot के रियल मीनिंग को जानते हैं तो हम उससे अननोन एक्सपेक्टेशंस नहीं रखेंगे, उनसे वो एक्सपेक्टेशंस नहीं रखेंगे जो एग्जिस्ट नहीं करती। तो आपका प्रश्न है कि राइडर वेट के लिए सेपरेट क्लासेस लें या ओशो ज़ेन के लिए सेपरेट क्लासेस लें या सेल्फ स्टडी करें। अगर आप tarot के गहरे मीनिंग को समझते हो, अगर उसकी फाउंडेशन को सम, समझ जाओगे, तो फाउंडेशन समझने के बाद जो है कोई भी tarot हो उसको समझा जा सकता है, क्योंकि जो बेस फाउंडेशन है अगर आपने उसको जान लिया तो उसके बाद जो है आप कुछ भी जान सकते हैं। बात रही अगर लर्न करना है तो I would suggest कि मैं ये सजेस्ट करूँगा कि एक ऐसा, एक ऐसे सोर्स के साथ आप जुड़ें जो आपको इस, इसके अंदर जो है गहरा जो है आपको लेके जा सके, जो आपको इसके असली मीनिंग्स के साथ जो है इंट्रोड्यूस करा सके। और फिर वहाँ से बात शुरुआत होती है थ्योरी की, कि जब आप उसकी थ्योरी में उतरना शुरू करते हैं, उसके रहस्यों में जाना शुरू करते हैं, एक एक कार्ड को जानना शुरू करते हैं, और ये शुरुआत हो सकती है राइडर वेट TarotDeck से। ओशो ज़ेन tarot जो है उसको जो है आप समझिए ये सिंपली एक स्पिरिचुअल मैसेजेस के लिए है। ये ओशो ओशो ज़ेन भी जो है वो बेस्ड है राइडर वेट के ऊपर ही। माँ देव पद्मा ने ओशो ज़ेन TarotCards बनाए हैं, लेकिन उसका जो फाउंडेशन है वो राइडर वेट रखा है।
ओशो ज़ेन जो है वो उस तरह से कभी भी यूज़ नहीं हो पाएगा जिस तरह से राइडर वेट को यूज़ किया जाता है। जो पॉसिबिलिटीज राइडर वेट की हैं वो ओशो ज़ेन की है ही नहीं। ओशो ज़ेन सिंपली जो है वो एक स्पिरिचुअल मैसेजेस के लिए यूज़ होता है कि आपको जो है एक आध्यात्मिक जो है ज्ञान आपके जीवन में जो है उतरे कि आप सदगुरु के साथ जुड़ पाएं, सदगुरु ओशो के साथ जो है आप जो है संपर्क कर पाएं, उन, उनकी असली ज्ञान के साथ जो है उनके साथ जुड़ पाएं। उनका पर्पस कभी भी नहीं था ओशो का कि आप जो है इसको ओशो ज़ेन को जो है इसको प्रिडिक्शंस के लिए यूज़ करें। इसका कोई लेना देना नहीं है प्रिडिक्शन से, ना कि इससे जो है कोई खास पॉसिबिलिटीज़ का पता चलता है। तो अगर प्रॉपर टूल की बात करें तो वो है राइडर वेट, और राइडर वेट के अंदर ओशो ज़ेन भी जो है समा जाता है। राइडर वेट के अंदर ओशो ज़ेन जो है उसकी, उसकी जो स्पिरिचुअल मैसेज है वो भी उसके अंदर जो है कवर, कवर अप हो जाता है। सो, इस चीज़ को थोड़ा समझने की बात है कि जो राइडर वेट है वो कॉम्बिनेशन है बहुत सारी चीज़ों का। उसमें हम आपका जो है सिंबॉलिज्म कवर करते हैं। एक एक सिंबल, सिंबल जो इसमें यूज हुआ है राइडर वेट के अंदर वो बहुत कुछ बात बोलता है, वो बहुत कुछ एक्सप्लेन करता है, वो अपने आप में बहुत उसके अंदर जो है डीपर ट्रुथ्स छुपे हुए हैं। फिर दूसरा जो है उसमें गहरी आपको साइकोलॉजी के बारे में पता चलता है। जितना आप साइकोलॉजी के बारे में जानते हैं उतना जो है आपको उस कार्ड्स के जो है उनके गहरे नियमों का पता चलता है, जीवन के गहरे नियमों का पता चलता है। फिर उसमें जो है आप कलर कॉम्बिनेशंस देखते हैं। राइडर वेट में एक एक कलर जो इस्तेमाल हुआ है वो आपके लिए जो है एक स्पिरिचुअल मैसेज लेके आता है, आपकी साइकी के बारे में बताता है, आपकी मानसिक तल के बारे में बताता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप जो है एक कार्ड देखते हैं three of swords, for example three of swords के अंदर जो है तीन तलवारें जो हैं वो हार्ट के अंदर जो है पियर्स कर रही हैं। पीछे जो है जो एनवायरनमेंट है वो है बादल जो है बादलों में से पानी बरस रहा है। पीछे जो है जो भी जिस तरह का एनवायरनमेंट दिखाया है वो, वो उस वक्त की सिचुएशन का है, वो इस, वो आपकी जो है करंट स्थिति को बता रहा है कि अभी आपके साथ क्या हो रहा है।
फिर for example nine of swords का एग्जाम्पल देख लीजिए, पूरा कमरा जो है अंधेरे से भरा पड़ा है। अगर एज कंपेयर टू जो है, अगर हम इसको जो है ओशो ज़ेन से करेंगे तो ओशो ज़ेन में वो आपको वो चीज़ नहीं देखने को मिलेगी जो आपको राइडर वेट में दिखेगी। तो राइडर वेट मेरे देखे जो है बहुत साइंटिफिकली जो है वो डेवलप्ड है। फिर उसमें जो है न्यूमरोलॉजी भी कवर्ड होती है कि उसके अंदर जो है गहरे रहस्य छुपे हुए हैं न्यूमरोलॉजी से रिलेटेड। जैसे एक छोटा सा एक एग्जांपल आपको देता हूं कि थ्री ऑफ सॉर्ट्स जो है वो हमारे को एक इंडिकेशन देता है कि ये समय है जब आप जो है अपनी लाइफ से कुछ सीख सकते हैं। ये समय है जब आपको जो है एक गह-, एक बहुत धक्का लगा है, आपको एक तकलीफ हुई है। ये समय है अगर आपने इससे समझ नहीं ली तो ये जो है आपको और ज़्यादा गहरे अंधेरे में लेके जाएगा। और फिर उसका रिजल्ट हम देखते हैं नाइन ऑफ सॉर्ट्स में। तो थ्री ऑफ सॉर्ट्स जो है अगर आपने उससे लेसन नहीं लिया तो उसका जो है इफेक्ट डबल हो जाता है, तो फिर वो मल्टीप्लाई हो जाता है। तो थ्री थ्री इज नाइन, तो नाइन ऑफ सॉर्ट के अंदर जो है हम उसका जो है आउटकम देखते हैं थ्री ऑफ सॉर्ट्स का। तो आप देख रहे हो आप नंबर्स कैसे जो है मैटर करते हैं। फिर उसमें जो है एक आपको जैसे मैंने बताया कि अगर उसको सिंपल वे से अगर हमने राइडर वेट को समझना हो तो उसके अंदर जो है एक प्योर साइकोलॉजी है, उसमें जीवन के नियम है। अगर आप इन जीवन के नियमों को समझोगे तो आपकी लाइफ जो है ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। सो, मैं वापस आपके प्रश्न पे आता हूं। तो जब बात सीखने की आती है तो उसको सेल्फ लर्न भी कर सकते हैं और उसको जो है एक टीचर से भी सीखा जा सकता है। लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है आपका सोर्स ठीक हो कि आपको जो है वो ज्ञान जो है आपको अपने भीतर लेके जाए, कि आपको जो है वो सिंपली प्रेडिक्शन तक ना रोके, कि आपको जो है एक नया द्वार आपके लिए जो है जीवन का आपके लिए खोल सके, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो जब आपका ये थ्योरी आपका पार्ट कवर हो जाता है, उसके बाद एक वक्त आता है कि फिर आपको जो है गुरु के साथ कनेक्ट करना चाहता है, कि आपको जो है उस डिवाइन सोर्स के साथ कनेक्ट करना चाहता है, उस व्यक्ति के साथ कनेक्ट करना चाहता है जिसके भीतर जो है वो सत्य घट गया हो, जिसके भीतर वो टैरो घट गया हो। असली जो ट्रांसफॉर्मेशन है आपकी लाइफ में तब होगी जब आप उस गुरु के संपर्क में आएंगे, कि जब आप उस डिवाइन सोर्स के संपर्क में आएंगे। उस संपर्क में आते ही आपके जीवन में जो है एक लाइफ ट्रांसफॉर्मेशन होनी शुरू होती है।
जो हम कहते हैं बिन गुरु ज्ञान कहाँ से पाए। ज्ञान जो है वो एक जो है एक ऐसी घटना है, जिस एक ऐसी ट्रांसफॉर्मेशन है जिससे आप लाइव गुजरते हैं। तो ज्ञान जो है वो भौतिक नहीं है, वो सिर्फ जो है एक आपको सिर्फ दिमाग में भरने वाली जो नॉलेज नहीं है, वो सिर्फ एक इंफॉर्मेशन नहीं है। ज्ञान जो है वो एक ट्रांसफॉर्मेशन है कि जब आपने उस ज्ञान को सुना तो ज्ञान को सिर्फ सुना नहीं, उसको समझा, उसको पचाया और आप वो हो गए। जब ऐसी स्थिति हो तो आप समझना आप सही रास्ते पे हो। और मेरी रिकमेंडेशन ये है कि आप राइडर वेट के गहरे रहस्यों में प्रवेश करें और जब उसको समझ लेंगे तो अपने आप ही ओशो ज़ेन के जो ब्यूटीफुल मैसेजेस हैं वो समझना बहुत आसान हो जाता है।